नमस्कार, मेरा नाम नवेंदर सिंग है, ट्री ओफिस गिल्स में मैं कथक दान्स टीचर नू, आज का हमारा विशय है कथक नृत्य में दैनिक अभ्यास में क्या करें और कैसे करें, तो चलिए शुरू करते हैं कथक नृत्य की शुरूआत करने के लिए हमें दैनिक रूप से ततकार, हस्तक, चक्कर, हस्त मुद्राओं, आदि को दैनिक रूप से अभ्यास करना होता है ततकार में पैरों को तालबध तरीके से चलाते हैं, हस्तक में हाथों को लयबध तरीके से पहले डाएं और उसके बाद बाएं हाथों को चलाते हैं, चक्कर की गती को धीमी फिर तेज करते हुए चलाते हैं या करते हैं, इसे कतक नृत्ति की भाषा में रियाज कहते हैं, तो चलिए शुरू करते हैं अब हम जानेंगे कथक में होने वाले डैनिक अभ्यास यानि की डेली एक्सरसाइज़स को जिसे हमें रोज करना चाहिए ठीक है और जस्ते हमारे पाम मजबूत होते हैं और हाथ भी मजबूत होते हैं ठीक है और इससे डांस करने में बहुत ही आसानी होती है तो चलिए शुरू करते हैं और इसे देखते हैं तो अभी आपने देखा ततकार इसे हम सीधे खड़े होकर करते हैं और इसमें पैरों को चलाते हैं बंटू थ्री फो बंटू थ्री फो ठीक है इस क्रम में और आईए अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हस तक तो अभी आपने देखा हस तक इसमें पहले दाई और फिर बाए हाथ को चलाते हैं दाई हाथ को उपर ले गए नीचे लाए बाए हाथ को उपर ले गए नीचे लाए ऐसा क्रम लगाए रहते हैं और इसके साथ ही हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं चक्कर तो जैसा कि अभी आपने देखा चक्कर इसमें गोल फेरिया लेते हैं जिसे हम चक्कर कहते हैं तो अभी आपने देखा कथक का रियास कैसे करें तो सबसे पहले पैरों को चलाएं इसे ठीक करें इसके बाद हाथों को चलाएं हाथों को ठीक करें फिर चक्कर लें इसमें पहले धीमे करें फिर तेज करें ठीक है तो आज की विशय में सिर्फ इतना ही अब हम फिर से मिलेंगे तब तक ये लिए नमस्कार